सर, एस डी एम जो थप्पड़कांड हुआ उसको लेकर क्या कहेंगे?
हाँ,
धीरज गुर्जर ने भी एक जो भाषा गलत भाषा को जो
धीरज गुर्जर ने भी
मैं कहता हूँ राजस्थान हो, देश का कोई कोना हो, कोई भी व्यक्ति, विशेष रूप से जो लोग राजनीति में हो, कोई भी कारण रहे, किसी पर आक्रमण करते हैं या किसी पर हिंसा का को अंजाम देते हैं, उसको कौन ठीक है? मैं तो उसको बिल्कुल गलत मानता हूँ। कोई व्यक्ति हो, किसी दल का हो, अगर आप हिंसा का सहारा लेके आगे काम करना चाहते हैं तो उसका कोई समर्थन नहीं कर सकता।
आपको गुरु मानते हैं।
मैं कह रहा हूँ दोबारा आपको, कोई व्यक्ति को अगर हिंसा का सहारा लेते हैं उसको मैं उसका मैं खंडन करता हूँ, उसको कभी हम आ, इस समाज में टॉलरेट नहीं किया जा सकता। लेकिन ये लागू होता है सरकार के ऊपर भी। सरकार, प्रशासन, पुलिस ने गांव में घुस के जो जो हालात वहाँ किए हैं, बच्चे, बूढ़े, महिलाओं को पीटा, रात के अंधेरे में जाकर गोलियां बरसाई हैं, आंसू गैस के गोले छोड़े हैं, उन्होंने क्या ऐसा गुनाह किया था, कौन से आतंकवादी थे वो? तो हिंसा अगर सरकार की मशीनरी भी उसका उपयोग करती है तो उसकी जांच होनी चाहिए। पहले मुझे बताया गया कि इसकी जुडिशियल इंक्वायरी होगी, अब कह रहे हैं कि संभागीय आयुक्त से इंक्वायरी करेंगे। मुझे पता नहीं सरकार क्या चाहती है, लेकिन ये सरकार का एक चेहरा सामने आया है कि अपना भड़ास निकालने के लिए चुनाव, उस दिन मतदान चल रहा था, जांच तो उस बात की होनी चाहिए कि ये लापरवाही जानबूझ के की गई क्या, किस राजनीतिक पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए इस प्रकार की लापरवाही करी गई ताकि माहौल खराब हो, बाद में रात को जाके लोगों की पिटाई करो, उनके मकान को तोड़ दो, गाड़ियां फूंक दो। कौन अपनी गाड़ी में खुद आग लगाएगा? और अगर बाहर के लोग थे भी तो अंदर आए कैसे वो, उसकी जिम्मेदारी किसकी है? तो सरकार पूरी तरह फेल हो चुकी है। पुलिस प्रशासन ने जानबूझ के टारगेटेड कार्रवाई करी है और गरीब लोगों को तंग करने का काम किया है। जनता इसका जवाब देगी।
पायलट साहब, आपको क्या लगता है किस स्तर की जांच होना चाहिए, क्योंकि सरकार ने तो संभागीय आयुक्त के स्तर की जांच।
नहीं, आप मुझे बताओ, सरकारी कर्मचारी की जांच अगर सरकार करेगी तो उसमें क्या तथ्य निकल कर सामने आएंगे? जो पहले मांग उठी थी, मुझे मालूम नहीं है, मैं कहा सरकार के मंत्रियों ने कहा था पहले कि जुडिशियल जांच होनी चाहिए। पुलिस प्रशासन, पॉलिटिकल कोई भी व्यक्ति हो, अगर अधिकारी का बड़ा अधिकारी जांच करेगा तो मैं आज ही बता रहा हूं आपको, कुछ निकल के नहीं आएगा उसके अंदर। अगर हमें तथ्य तक पहुंचना है तो जुडिशियल इंक्वायरी जरूरी है।
प्रदेश की सात सीटों पर जो उपचुनाव है, किस तरह के परिणाम देखे?
सातों की सातों congress पार्टी जीतेगी।